राम राम जी, Jai hind साथियों, मैं deepak chandila और आज वीडियो बनाने का मेन मुद्दा मुद्दा ऐसा भैया, कनाडा में हिंदू मंदिर पर जो हमला हुआ ना, वो कतई सहन नहीं किया जाएगा भैया। सरकार हमारी इसकी कड़े शब्दों में निंदा कर चुकी है और पल्ली देश से भी इनके फैसले आ रहे हैं भैया, बयान बयान आ रहे हैं कि कुछ भेड़िए शरणार्थी हमारे देश में आए जिन्होंने हमने ही शरण दी और उन्हें आके ही ऐसा ही काम कर दिया। कल को यही भेड़िए तुम्हारी छाती पे खड़े होकर तुम्हारे मुंह में मूतेंगे कनाडा वाला, ध्यान रखना ये बात। दूसरे देश की तो करे का बात, अपने देश की हिंदू की बात कर लेते हैं। हमारे देश का हिंदू ऐसा भैया, मैं बता रहा हूं, बेशक बुरी लग जाए किसी है मेरे ठंड पे ठंड, बेशक बुरी लग जाए किसी भी, अनफॉलो करना चाहते एक मिनट में अनफॉलो करता, कोई आपत्ति ना आ रही, पर इस बात का घमंड जिंदगी भर रहेगा कि लौंडा कायर बन के ना रहा। और अपने परिवार में भी ये चीज रहेगी कि लौंडा जिया तो जिया, खुल के जिया, और जो बोला खुल के बोला, बेपाक। ठीक है भैया, हमारे देश का हिंदू ऐसा हो चुका है, अगर गली मोहल्ले में पड़ोस में वहां का बालक खेल रहा होगा ना, और पड़ोसन और पड़ोसी वहां के बालक के जरा सा डांट भी देंगे तो घर से हथियार लटपट लिगाड़ के लेके चले जाएंगे पड़ोसी जान से मारने को। पर वही भेड़ी अगर तुम्हारे भगवान को तुम्हारे सामने कोई गाली देगा ना, तुम्हारे पिछवाड़े में इतना दम ना कि तुम उससे बहस कर सको, तुम उससे बोल सको। कोई तुम्हारे घर पे हमला कर देगा ना, तब भी सरकार का वेट करते रहना कि सरकार इसका कड़े शब्दों में निंदा करो, रिजल्ट मत देना इसका। हमारे देश का हिंदू ऐसा हो चुका है भैया कि अगर मान लो मंदिर बनाने के लिए किसी की जेब से चंदा मांगना हो ना, तो हो मेरे तो ड्यूटी पे इतना रुपया खर्चा हुआ है, मेरे तो डेली ये खर्चा है, दुनिया भर के बहाने बना देंगे, गरीब है, बिल्कुल मरे पड़े हैं कतई। पर अगर अभी बिग बॉस जैसे टचपुंजी शो में छपरी कोई अपना नंगा नाच कर रहा होगा ना, बाकू वोटिंग खुल जाए तो बहन तो दो घंटा फालतू वोट करेंगे बैठ के, तब तुम्हारी जेब में पैसा आ जाएगा। और तो और बड़े एग्जाम्पल दूंगा तो मैं, तुम अपने जहन में उतार लो भेड़िए ये बातें। 500 साल के संघर्ष में जिस सरकार ने तुम्हें राम मंदिर बना के दिया ना, उसकी पीठ पे ही छुरा घोपा तुमने। और तो तुम कर रहे क्या हो? हमारे देश के हिंदू ने बाल करने फुर्सत ना है, 16-17 साल की उम्र के लौंडा गांजा पी पी के एक दूसरे गला काटते फिर रहे हैं, पैसा के चक्कर में जेब काटते फिर रहे हैं, उन्होंने ही फुर्सत ना है। फिर क्या मैं देश बेरोजगार है। अभी बगल में किसी का फार्म हाउस बिक रहा होगा ना, भोसड़ी के 50 लोग खड़े हो जाएंगे वहां खरीदने को, वैसे देश बेरोजगार है। अभी दिवाली के पटाखे बैन हुए, दिवाली में बैन से लोगों ने लाख लाख रुपए के बम फोड़ दिए, वैसे देश बेरोजगार है, युवा बेरोजगार है। अभी युवा से कह देना किसी से कि किसी अपनी लौंडे के साथ, गर्लफ्रेंड के साथ फार्म हाउस में पार्टी करनी है अपनी बर्थडे की, घर से लेके साढ़े या कैसे भी करके दोस्तों से करके करोड़ रुपए, लाख दो लाख रुपए खर्च कर देगा वहां मैं, पर फिर भी दे रोज युवा बेरोजगार है, हिंदुस्तान तो परेशान है, लाचार है। अरे भाई इन्हें मानसिकता को अपने दिमाग से निकाल दो भेड़ियों, अभी भी कह रहा हूं मैं तुम्हें, बटोगे तो कटोगे, इसके पूरे समर्थन में हूं मैं। ये बात अपने जहन में उतार लेना। मुझे जेल हो जाए, फांसी हो जाए, कोई आपत्ति नहीं, एक जीवन साड़ा मर जाएंगे, कोई आपत्ति नहीं है, पर कम से कम सटीक मुद्दा अपने देश को तो पहुंचा सकते हैं, इतना तो हमारा जिगर गवार दे सकता है।
अरे किससे डर रहे हो, क्या हो रहा है तुम्हें भाई? अपना आपस में मिलजुल के रहो, सारी चीज रहो। वो दूसरे देश के वाला खालिस्तान देश चाहते हैं, उन्हें जैसे पता नहीं क्या मिल जाएगा अलग देश मिलके। यार कितनी जनसंख्या, कितनी आबादी रहेगी, आदान प्रदान तो आप आसी पड़ोसी देश से ही तो रोटी खाओगे, या सारी चीजें तेल पेल सब कुछ अपने खालिस्तान में उगा लोगे तुम, या रोटी भी अपने खालिस्तान में उगा लोगे, सैटेलाइट भी अपने खालिस्तान में उगा लोगे? अरे भाई थोड़ा सोच समझ के चलोगे, अगर सारे देशों के रिश्ते एक जैसे रहेंगे, आपसी भाईचारा रहेगा, तो इसी में सबका भला भैया। नहीं तो अगर बात चीजें नहीं समझ में आ रही तो स्क्रॉल कर दो वीडियो, और चीजें समझ में आ रही हो वीडियो शेयर कर देना आगे तक, एक एक हिंदुस्तानी के पास और एक एक खालिस्तानी तक भी पहुंच जाए ये वीडियो। राम राम जी, Jai hind जय भारत। या की बहन की टोटिया की।